Hello cyber worms, welcome back. मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं cyber guard powered by NeatRoots। और आज के वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं एसएमबी एनालिसिस के अंदर NBTscan tool को कैसे यूज करते हैं और आखिर इसका काम क्या होता है। तो बेसिकली इसका काम होता है नेट बायोस को सर्च करके निकाल देना। लाइक like, अभी जिनको नहीं पता कि नेट बायोस क्या है, तो नेट बायोस एक ऐसा फ्रेमवर्क है जिसकी मदद से डिवाइस को कनेक्शन करने में मदद मिलती है। और इसका काम होता है किसी भी टारगेटेड डिवाइसेस से कम्युनिकेट करने का, क्योंकि जो नेट बायोस है वो किसी भी एप्लीकेशन के अंदर कम्युनिकेट करने में बहुत मदद करती है। और अगर आपको अपने टारगेटेड आईपी एड्रेस का नेट बायोस मिल जाता है तो उससे आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। So guys, without making any delay, let's continue. तो गाइस, इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं कि कैसे आप नेट बायोस के नेम सर्वर को फाइंड कर सकते हैं और उसका यूज ले सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली आ जाना है इंफॉर्मेशन गैदरिंग के अंदर और फिर आ जाना है एसएमबी एनालिसिस के अंदर और फिर यहाँ पर आपको एनबीटी स्कैन पर क्लिक करके ओपन कर देना है। तो यहाँ से भी आप क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे ये सारी चीज़ें आपको दिखा देगी। इसी तरह से आप अगर मेरी पिछली वीडियोस देख रहे हैं तो आपको पता ही होगा कि इसको कैसे यूज करना है। और अब हम किसी आईपी एड्रेस के ऊपर इसको प्रैक्टिकल करके चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसको रूट एक्सेस दे देते हैं, जिसके लिए हम कमांड डालेंगे sudo su और फिर यहाँ पर हम अपना पासवर्ड डाल देंगे, फिर एंटर कर देंगे। और फिर हमें चाहिए एक टारगेटेड आईपी एड्रेस, जिसके लिए हम अपना खुद का आईपी एड्रेस यूज करेंगे, जिसके लिए हम यहाँ पर कमांड डालेंगे ifconfig और फिर एंटर करेंगे। तो यहाँ पर मैं ये ब्रॉडकास्ट आईपी एड्रेस यूज करने वाला हूँ। तो सिंपली इसको मैं कॉपी करता हूँ और फिर हमें यहाँ पर कमांड डालना है nbtscan और फिर ये आईपी एड्रेस डाल देना है। उसके बाद इसको एंटर कर देना है। तो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं यूनिवर्सिटी का वाईफाई यूज कर रहा हूँ, इसलिए यहाँ पर परमिशन डिनाइड है। बट आप अगर अपने टारगेट आईपी एड्रेस के ऊपर इसको प्रैक्टिकल करेंगे तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा नेट बायोस नेम। जैसे कि अगर आप अपने लैपटॉप के ऊपर करते हैं तो वहाँ पर अगर आप कोई एप्लीकेशन यूज कर रहे हैं तो उसका नेम यहाँ पर शो हो जाएगा। इसी तरह से वहाँ पर सर्वर भी शो हो जाएगा और फिर वहाँ पर यूजर और मैक एड्रेस भी शो हो जाएगा। तो इसी तरह से NBTscan काम करता है। बाकी आप इससे और भी चीजें कर सकते हैं। लाइक अगर आपके पास कोई फोल्डर या फिर कोई फाइल है जिसमें बहुत सारे आईपी एड्रेस हैं और आपको उसके ऊपर अटैक करना है तो आपको क्या करना है कि यहाँ पर हाइफन एफ का यूज करना है। लाइक यहाँ पर आप टाइप कर सकते हैं nbtscan hyphen F, उसके बाद उसके बाद स्पेस देके आप वहाँ पर फाइल का पैथ डाल सकते हैं। लाइक पैथ कैसे चूज करना है वो भी मैंने आपको बता रखा है। आपको सिंपली पीडब्ल्यूडी टाइप करना है या फिर आप जिस भी फोल्डर के अंदर वो है वहां पर जाकर उस पर मोर करके वहां का लोकेशन चेक कर सकते हैं। उसके बाद आपको सिंपली उस पैथ को यहाँ पर डाल देना है। तो उससे क्या होगा कि उस फाइल के अंदर जितने भी आईपी एड्रेस है उस पर ये अटैक करेगा और वहां पर जितने भी नेम सर्वर्स हैं उनके ओएस, विंडोज 11 है, विंडोज 10 है और उनके मैक एड्रेस, ये सारी चीजें लाकर आपको शो कर देगा। और यहाँ पर अगर आप किसी आईपी एड्रेस या फिर किसी विक्टिम के ऊपर ये चीजें कर रहे हैं या फिर ये या फिर ये scanning कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको क्या करना होता है कि सबसे पहले आपको आईपी एड्रेस चेक करना होता है कि वो चल रहा है या फिर नहीं चल रहा है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली पिंग कमांड डालना है और उसके बाद उस आईपी एड्रेस को डालना है और अगर आप इंटर करने के बाद आपको वहाँ पर कुछ शो होता है, लाइक पैकेट्स वहाँ पर जा रही हैं, तो आप उस पर प्रैक्टिकल कर सकते हैं। लाइक यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं एग्जांपल्स में NBTscan hyphen R, उसके बाद एक आईपी एड्रेस है। इसी तरह से सेकंड में भी है, थर्ड में भी है। तो इसी तरह से आप इन सारे फंक्शंस को या फिर मान लो ऑप्शंस को चूज करके इस पर प्रैक्टिकल कर सकते हैं और प्रैक्टिस कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर आप ऊपर भी देख सकते हैं NBTscan, उसके बाद सारे ऑप्शंस हैं और फिर लास्ट में स्कैन रेंज, और यहाँ पर फिर आप आईपी एड्रेस डाल सकते हैं, उसके बाद प्रैक्टिकल कर सकते हैं। तो यहाँ पर अभी हम इस एग्जाम्पल को ले लेते हैं और इस पर थोड़ा सा प्रैक्टिकल कर लेते हैं। तो इसको मैं सिंपली यहाँ से कॉपी करता हूँ और फिर पेस्ट कर देता हूँ और फिर इसको हम रन कर देते हैं। तो गाइस ये आईपी एड्रेस चल नहीं रहा है। आपको आईपी एड्रेस चेक करने के लिए क्या करना है, सिंपली पिंग कमांड डालना है, जिससे कि आपको पता चल जाए कि वो आईपी एड्रेस चल रही है या फिर नहीं। उसके बाद आपको उस पर प्रैक्टिकल करना है। अभी हम सेकंड को भी देख लेते हैं। तो गाइस ये आईपी एड्रेस भी रन नहीं कर रही है, बट आप जब इसको प्रैक्टिकल करेंगे तो आप जिस भी आईपी एड्रेस पर अटैक करेंगे उसको सबसे पहले आपको पिंग कमांड डालकर चेक कर लेना कि वहाँ पर पैकेट सेंड हो रही हैं या फिर नहीं हो रही हैं। अगर वहाँ पर पैकेट सेंड हो रही हैं उसके बाद ही आपको NBTscan tool का यूज करना है। फिर उस डिवाइस के अंदर जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो सारी जान सकते हैं। सो गाइस ये था हमारा आज का सेशन जिसके अंदर हमने देखा कि कैसे आप NBTscan tool का यूज कर सकते हैं। और मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए टूल्स के साथ। तब तक के लिए stay safe, stay secure, thank you and happy learning.